नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Safal study IQ में आपका स्वागत। हम यहाँ लाए हैं आप लोगों के लिए टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू क्वेश्चन जो सारे के सारे झारखंड से रिलेटेड हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो jssc cgl की तैयारी कर रहे हैं, जेपीएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर जेटेट की तैयारी कर रहे हो। यहाँ पर जो हम आप लोगों के लिए लाए हैं प्रश्न वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। आपका आने वाले कंपटीशन एग्जाम के लिए भी ये सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ तो लाए हैं हम बीस क्वेश्चन, तो प्रत्येक क्वेश्चन पूछने के बाद जो है आपको तीन सेकंड का वक्त दिया जाएगा ताकि आप अपने आप को जांच सके कि, कि उस प्रश्न का आप सही आंसर जानते हैं या फिर नहीं। आप ट्वेंटी में से कितना सही करेंगे उसको भी हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आज का, मघा नृत्य मुख्य रूप से किस जनजाति में प्रचलित है? नृत्य का नाम है मघा नृत्य। सबसे पहला ऑप्शन है संथाल, दूसरा में मुंडा, तीसरा ऑप्शन है हो, चौथा ऑप्शन है उरांव। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, हो जनजाति में मुख्य रूप से ये नृत्य जो है मघा नृत्य प्रचलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है खेमटा और झिनसारी किस नृत्य का प्रकार है? इस प्रकार के से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जेपीएससी हो या जेएसएससी हो। पहला ऑप्शन है जदुर नृत्य, दूसरा ऑप्शन है क्रम नृत्य कर्मा यानी, तीसरा ऑप्शन है पाइका नृत्य और चौथा ऑप्शन है कठोरवा नृत्य। ये जो है खेमटा और झिनसारी ये किस नृत्य का प्रकार है? तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कर्मा नृत्य का जो प्रकार है खेमटा और झिनसारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा नृत्य है जिसमें नर्तक जो है सैनिक भेष में नृत्य करते हैं? पहला ऑप्शन है पाइका नृत्य, दूसरा में छऊ नृत्य, तीसरा ऑप्शन है जतरा नृत्य, चौथा ऑप्शन है नटुआ नृत्य। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पाइका नृत्य, जिसमें जो है नर्तक जो है सैनिक वेश में नृत्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा नृत्य एक पुरुष प्रधान नृत्य है? पहला ऑप्शन में छऊ नृत्य, दूसरा में नटुआ नृत्य, तीसरा में कठोरवा नृत्य और चौथा में उपरोक्त सभी। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए, अनुमान लगाइए। तो इसका जो यहाँ सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, छऊ नृत्य, नटुआ नृत्य और कठोरवा नृत्य। ये सभी के सभी नृत्य जो है एक पुरुष प्रधान नृत्य हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस नृत्य का संबंध सरायकेला राजघराने से संबंध है? पहला ऑप्शन है नचनी नृत्य, दूसरा में छऊ नृत्य, तीसरा ऑप्शन है नटुआ नृत्य और चौथा ऑप्शन है मघा नृत्य। तीन सेकेंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए, आप अनुमान लगा सकते हैं।
तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, छऊ नृत्य जो है इसका संबंध सरायकेला राजघराने से है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बोंग नृत्य इनमें से किस जनजाति से संबंधित है? बोंग नृत्य पहला ऑप्शन है हो, दूसरा ऑप्शन है संथाली, तीसरा ऑप्शन है खरवार और चौथा ऑप्शन है महली। तीन सेकंड का वक्त है, आप अनुमान लगा सकते हैं। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, हो जनजाति से संबंधित है बोंग नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस लोकनाट्य को पहचानिए जिसमें बारात जाने के बाद देर रात तक महिलाओं द्वारा आयोजित किया जाता है। पहला ऑप्शन है जट जटिन, दूसरा में समा चकविया समा चकवा, तीसरा ऑप्शन है डोमकच और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, डमकच जो लोकनाट्य है यह बारात जाने के बाद महिलाओं के द्वारा आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है जदुर लोक लोकगीत जिसका संबंध सरहुल या बाहा पर्व से संबंधित है, किस ऋतु का गीत है? ये जो है जदुर लोकगीत। पहला ऑप्शन है वर्षा ऋतु, दूसरा में बसंत ऋतु, तीसरा में ग्रीष्म ऋतु और चौथा में शरद ऋतु। तीन सेकंड का वक्त है, आप अनुमान लगाइए। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बसंत ऋतु का जो ये लोकगीत है जदुर लोकगीत। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है मुंडारी जनजातियों के द्वारा फागुन माह में शिकार के गीत गाए जाते हैं जो क्या कहलाते हैं? पहला ऑप्शन है जापी, दूसरा में पतवार, तीसरा में शिकार, चौथा में दया दसाई। तीन सेकंड का वक्त वक्त है, आप अनुमान लगाइए। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा, होगा ऑप्शन नंबर ए, जापी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है हो जनजातियों में प्रचलित लोकगीत हेरा किस समय गाया जाता है? पहला ऑप्शन है धान बुआई के समय, दूसरा ऑप्शन है धान की कटाई के समय, तीसरा ऑप्शन है सोहराई पर्व के समय और चौथा ऑप्शन है नया अन्न खाने के समय। तीन सेकंड का वक्त है, आप अनुमान लगाइए। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, धान की बुआई के समय जो है ये हेरा लोकगीत गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झंझाइन लोकगीत किस वक्त गाया जाता है? झंझाइन पहला ऑप्शन है धान कटाई के समय, दूसरा ऑप्शन है संतान के जन्म के अवसर पर, तीसरा ऑप्शन है वर्षा ऋतु के समय, चौथा ऑप्शन है सरहुल पर्व के समय। तीन सेकंड का वक्त है, आप अनुमान लगा सकते हैं।
तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, संतान के जन्म के समय जो है ये झंझाइन लोकगीत गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा लोकगीत जो वर्षा ऋतु में मुख्यतः देवस्थानों में गाया जाता है? पहला ऑप्शन है अंगनाई, दूसरा ऑप्शन है झूमर गीत, तीसरा ऑप्शन है डड धरा गीत, चौथा ऑप्शन है झंझनाइन गीत। तो इसका जो यहाँ सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, डड धरा गीत। ये जो है वर्षा ऋतु में देवस्थानों में गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, नोम नामा लोकगीत हो जनजातियों के द्वारा किस उपलक्ष्य में गाया जाता है? पहला ऑप्शन है धान कटाई के समय, दूसरा ऑप्शन है नया अन्न खाने के समय, तीसरा ऑप्शन है ग्राम पूजा के समय और चौथा ऑप्शन है संतान के नामकरण के समय। तो इसका सही आंसर आपको बताते हैं तीन सेकंड के बाद। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, नया अन्न खाने के समय नोमनामा लोकगीत हो जनजातियों के द्वारा गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हथियार और कालीभंग इनमें से किस नृत्य की दो श्रेणियां हैं? श्रेणी मतलब अलग अलग श्रेणी होती है नृत्य में भी। पहला ऑप्शन है कर्मा नृत्य, दूसरा ऑप्शन में पैका नृत्य, तीसरा ऑप्शन में छऊ नृत्य और चौथा ऑप्शन में नचने नृत्य। अनुमान लगाइए। तो इसका जो यहाँ सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, छऊ नृत्य की दो श्रेणियां हैं, हथियार और हथियार और कालीभंग, ये दो श्रेणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस वाद्य यंत्र को झारखंडी वायलिन कहा जाता है? वायलिन। पहला ऑप्शन में बांसुरी, दूसरा में भुआंग, तीसरा ऑप्शन है केंद्री, चौथा ऑप्शन है सिंगा। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, केंद्री को जो है झारखंडी वायलिन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, संथालों का एक प्रिय वाद्य यंत्र है जो दशहरा के समय दासोई नाच में संथाल लोग इस वाद्य यंत्र को बजाकर नृत्य करते हैं और इसके तार को ऊपर की ओर खींचकर छोड़ने पर धनुष की टंकार जैसी आवाज निकलती है। इस वाद्य यंत्र का क्या नाम है? पहला ऑप्शन में टुइला, दूसरा में एक तारा, तीसरा ऑप्शन है केंद्रा और चौथा ऑप्शन में भुआंग। इस तरह के विस्तार से भी प्रश्न जो है जेएसएससी या फिर जेपीएससी पूछती है, इस कारण जो है इस तरह के प्रश्न को भी जानना जरूरी है। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, भुआंग। अगला क्वेश्चन है, सरायकेला राजघराना के राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह ने सर्वप्रथम विदेश में छऊ नृत्य का प्रदर्शन कब करवाया था? यहाँ छऊ नृत्य का प्रदर्शन होगा पहला ऑप्शन में उन्नीस सौ सोलह ईस्वी को, दूसरा ऑप्शन में उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को, चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को।
तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, 1938 ईस्वी को सरायकेला राजघराने के राजकुमार जो सुधेंदु नारायण सिंह थे उन्होंने सर्वप्रथम विदेश में छऊ नृत्य का प्रदर्शन करवाया था। यहाँ छऊ नृत्य होगा, छूट गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है माँ जोगिनी का मंदिर किस जिले में अवस्थित है? पहला ऑप्शन है हजारीबाग, दूसरा में सरायकेला, तीसरा ऑप्शन है गोड्डा और चौथा ऑप्शन है गिरिडीह। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, गोड्डा जिला में स्थित है माँ जोगिनी का मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है मदन भैरी वाद्य यंत्र किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? पहला ऑप्शन है तंतु वाद्य यंत्र, दूसरा में सुमीर वाद्य यंत्र, तीसरा में ताल वाद्य यंत्र, चौथा में घन वाद्य यंत्र। तीन सेकंड का वक्त है। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सुमीर वाद्य यंत्र है मदन भैरी वाद्य यंत्र। अब इन सब के बारे में थोड़ा सा डिटेल से जान लीजिए। तंतु वाद्य यंत्र किसे, तंतु वाद्य यंत्र किसे कहा जाता है और सुमीर वाद्य किसे कहा जाता है, ताल वाद्य किसे कहा जाता है, फिर घन वाद्य किसे कहा जाता है। सबसे पहले हम बताते हैं आपको कि तंतु वाद्य यंत्र, जिस वाद्य यंत्र में एक तार होता है बजाने के लिए, उस तार के थ्रू जो है बजाया जाता है, उसे जो है तंतु वाद्य यंत्र कहा जाता है। सुमीर वाद्य यंत्र वैसे वाद्य यंत्र को कहा जाता है जिसमें जो है फूंक कर बजाते हैं, जैसे एग्जाम्पल हुआ बांसुरी। तीसरा हुआ ताल वाद्य यंत्र। ताल वाद्य यंत्र वैसे वाद्य यंत्र को कहा जाता है जिसमें जो पीट कर जो है बजाया जाता है, जैसे ढोलक हुआ, नगड़ा हुआ, इस सबको जो है ताल वाद्य यंत्र कहा जाता है। अगला ऑप्शन में जो है घन वाद्य यंत्र है, इसमें होता है कि कांसा का यूज किया जाता है, कांसा के बर्तन टाइप से जो यंत्र होता है उसका यूज किया जाता है, उसे घन वाद्य यंत्र कहा जाता है। तो इसको आपको पता चल गया होगा। यहाँ का जो मदन भैरी वाद्य यंत्र है ये जो है एक सुमीर वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उग्रतारा मंदिर किस जिला में अवस्थित है? पहला ऑप्शन में देवघर, दूसरा में सरायकेला, तीसरा में लातेहार और चौथा ऑप्शन में बोकारो। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, लातेहार जिला में उग्रतारा मंदिर स्थित है। जो है हमारे करंट अफेयर से पूछा गया था कि झारखंड वुशु खेल के अध्यक्ष कौन है, तो बहुत सारे लोगों ने सही उत्तर उसका दिया था चंचल भट्टाचार्य का इसका सही आंसर, तो इसको भी नोट डाउन करते जाइए। नेक्स्ट,
हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे इस चैनल को, अगर हम इस वीडियो को दूसरे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। जोहार झारखंड।